जय माता दी दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं फरवरी माह के दूसरे सप्ताह के कन्या राशिफल के बारे में। कन्या राशि के लोगों के लिए 8 फरवरी से 14 फरवरी तक का समय कैसा रहेगा, इन सात दिनों में कौन सी ग्रह नक्षत्रों की स्थिति होगी, किस तरह के योग बनेंगे, कौन सा ग्रह अपनी राशि बदलेगा, क्या शुभ योगों का निर्माण होगा और उनका प्रभाव आपकी दिनचर्या पर कैसा होगा, जानेंगे इन सात दिनों के बारे में सब कुछ विस्तार से। तो आगे बढ़ने से पहले आपसे छोटा सा निवेदन है, अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और जुड़ जाएं हमारे चैनल के साथ। यहाँ आपको समय-समय पर सभी जानकारियाँ प्राप्त होती रहेंगी। तो ये जो राशिफल है ये चंद्र राशि पर आधारित है और 8 फरवरी से 14 फरवरी तक जो चंद्रमा की स्थिति होगी वो आपके चौथे भाव से सप्तम भाव तक रहेगी। चार भाव आपके सक्रिय रहेंगे, चौथा भाव, पांचवा, छठा और सातवां भाव। इस सप्ताह में 12 फरवरी को सूर्य का गोचर भी होगा। सूर्य आपके छठे भाव में बैठेंगे, यानी कुंभ राशि में सूर्य का गोचर होगा। इसके अलावा 9 फरवरी के दिन सूर्य जो शनि है वो उदय होने वाले हैं और साथ में 9 फरवरी के दिन कुछ ऐसे बड़े संयोग बन रहे हैं जो बेहद खास रहने वाले हैं। इसके अलावा 11 फरवरी को अमावस्या तिथि है, जिसको मौनी अमावस्या के नाम से जाना जाता है। बेहद शुभ ये अमावस्या तिथि मानी जाती है। इस दिन मौन रहकर इस अमावस्या का व्रत किया जाता है और अपनी इच्छाओं की पूर्ति की जाती है। तो इस सप्ताह की शुरुआत करते हैं हम चंद्रमा के चौथे भाव के गोचर से। 8 फरवरी का दिन चौथे भाव में चंद्रमा होंगे और ये स्थिति चंद्रमा की बेहद अच्छी है आपके लिए। इस दौरान आपको प्रॉपर्टी खरीदने के प्रबल योग बने हुए हैं। यदि आप इसी दिशा में प्रयास कर रहे हैं प्रॉपर्टी खरीदने में, या मकान की खरीदारी करनी है, या आप एक बिजनेसमैन हैं या एक प्रॉपर्टी डीलिंग का काम करते हैं, तो ये जो समय होगा आपके लिए एक बड़ी डील को दिलाने वाला होगा। आपकी कोई बड़ी डील फाइनल हो सकती है इन दिनों में, तो बड़ा ज़बरदस्त लाभ का योग है। पारिवारिक लोगों का सहयोग भी आपको मिलेगा और वे आपकी खुशियों का ख्याल भी रखेंगे। इस समय आपकी माता, आपके पिता, इन सभी का स्वास्थ्य और भी बेहतर रहेगा। आपको अपने परिवार वालों के साथ समय बिताना बेहद अच्छा लगेगा। मानसिक रूप से भी आप खुद को काफ़ी तरोताज़ा महसूस करेंगे। इससे आपके काम में भी सुधार होगा और आपकी कार्य कुशलता में भी वृद्धि होगी। तो ये जो शुरुआती दिन होगा ये आपके लिए बेहद अनुकूल होने वाला है। अब इसके बाद जो चंद्रमा की गोचर होगा वो पंचम भाव में होगा।
पंचम भाव में पहले से ही पांच ग्रह मौजूद हैं। चंद्रमा का ये गोचर छह छह ग्रहों का एक साथ संयोग बनेगा। और देखिए, जब भी इतने सारे ग्रह एक साथ संयोग करते हैं तो उनका जो प्रभाव है वो बहुत ज़बरदस्त होता है। कई तरह के परिवर्तन वो ले आते हैं। अब ऐसी स्थिति में जो शुभ ग्रह हैं, जो अशुभ ग्रह हैं, सभी एक साथ मिलन कर रहे हैं मकर राशि में, तो ये स्थिति बेहद खास बनी हुई है। और इस दिन रात्रि में, 9 फरवरी के दिन रात्रि में शनि भी उदय होने वाले हैं, जो पिछले एक महीने से अस्त चल रहे थे। तो ये समय ऐसा होगा कि आपके मन में कलात्मक विचार आएंगे। आप अपनी संतान के प्रति भी काफ़ी ज़्यादा भावनात्मक रहेंगे, प्रेम की भावना आप महसूस कर पाएंगे। और अगर आप एक कला प्रेमी हैं, कला के क्षेत्र से जुड़े हैं, तो यहाँ आप अपनी कला का इस्तेमाल करके खुद को आगे बढ़ा सकते हैं, धन अर्जित कर सकते हैं, आय का साधन उसको बना सकते हैं। शिक्षा के क्षेत्र में भी ये जो समय होगा बहुत अच्छे परिणाम देने वाला साबित होगा। ये स्थिति बेहद अच्छी होगी। शनि का भी प्रभाव यहाँ से आपको मिलना शुरू हो जाएगा। इन छह ग्रहों के प्रभाव से कुछ थोड़ी बहुत सावधानियां रखनी है, बाकी धन के मामले में ये समय आपके लिए अच्छा रहेगा। इसके बाद चंद्रमा राशि बदलेंगे और चंद्रमा का गोचर आपके छठे भाव में हो जाएगा। अब छठे भाव में चंद्रमा का गोचर, यहाँ सूर्य भी आ चुके हैं छठे भाव में, तो चंद्र और सूर्य की युति हो चुकी है। थोड़ा सा स्वास्थ्य का जरूर ध्यान रखें, क्योंकि ये जो छठा भाव होता है ये रोग, ऋण, शत्रु, इन सभी का भाव होता है। जरा सी लापरवाही कई बार बड़ी परेशानी का कारण बन जाती है, इसलिए लापरवाही तो आपको बिल्कुल भी नहीं बरतनी है। आपको अपने मातृ पक्ष के लोगों से मिलने का योग बन रहा है, यानी आप अपने ननिहाल पक्ष से मिल सकते हैं। और ये स्थिति आपकी जो होगी सूर्य का प्रभाव देने वाली होगी, क्योंकि छठे भाव में सूर्य होंगे। सूर्य का ये गोचर आपके लिए बहुत लाभदायक रहेगा अगले एक महीनों तक। सूर्य का ये गोचर आपके छठे भाव में बैठकर आपके कोर्ट कचहरी के जो मामले हैं या आप के जो विरोधी हैं उन सभी को शांत करेगा, कोर्ट कचहरी के मामलों में विजय हासिल कराएगा। सरकारी क्षेत्र से भी इस दौरान आपको बड़े अच्छे परिणाम देखने को मिलेंगे, अच्छे लाभ की स्थितियां बनेंगी। आपके मान सम्मान में ये समय बढ़ोतरी लेकर आएगा। नौकरी पेशा लोगों को भी इस दौरान नौकरी में अच्छे पद की प्राप्ति होगी। तो कुल मिलाकर सूर्य का ये गोचर बहुत अच्छा आपके लिए रहेगा। इसके बाद चंद्रमा का राशि परिवर्तन होगा सप्ताह के अंत में और चंद्रमा आपके सातवें भाव में प्रवेश कर जाएंगे। ये जो सप्तम भाव के चंद्रमा है ये व्यापार का, दाम्पत्य जीवन का, परिवार का, बदलाव का भाव है। तो इस दौरान आप अपने बिजनेस के तरीकों पर ध्यान देंगे, यानी किस तरीके से आप अपने बिजनेस को करते हैं या आप अपने कुछ काम करने के तरीके में चेंजेस ला सकते हैं, इस तरह की चीज़ों पर आप ध्यान देंगे। एक चीज़ का ध्यान रखें, अगर आप पार्टनरशिप में काम करते हैं तो आपका चाहे एक पार्टनर हो, दो पार्टनर हो, कितने भी आप पार्टनर हैं आपके साथ, उनके साथ संबंधों को ना बिगड़ने दें। संबंधों का बिगड़ना बिजनेस में हमेशा लॉस लेकर आता है, कोई ना कोई परेशानी खड़ी कर देता है। तो अपने संबंध आपको बड़े अच्छे से रखने हैं, इसका ध्यान रखना है। अगर किसी भी तरह की कोई गलतफहमी हो जाती है तो उस गलतफहमी को दूर करने का प्रयास करें, उसको दूर करने की कोशिश करें बातों के जरिए। उत्तेजित होकर, आवेश में आकर स्थितियों को आप बिगाड़ सकते हैं, इसलिए इन चीज़ों की तरफ आपको ज़्यादा ध्यान देना होगा। 11 फरवरी को मौनी अमावस्या का दिन भी है। ये दिन बहुत महत्वपूर्ण है। इस दिन आप उपाय कर सकते हैं। हमने एक मौनी अमावस्या के ऊपर वीडियो बनाई, राशि अनुसार मौनी अमावस्या के दिन उपाय, तो उसको देखें, अपनी राशि के अनुसार उपाय करें। बहुत लाभदायक दिन है। इस दिन किया गया उपाय आपके लिए बहुत अच्छा सफलता देने वाला रहेगा। अब इस पूरे सप्ताह में प्रेम संबंध की बात करें तो देखिए, वैलेंटाइन डे वीक कहा जाता है इसको। 14 फरवरी वैलेंटाइन डे है और प्रेम प्रसंग के लिए अच्छा समय है, प्रेम इजहार के लिए अच्छा समय है, दाम्पत्य जीवन के भी लिए भी ये समय काफ़ी सुख देने वाला है। अपने साथी को आप एक बार फिर से प्रपोज कर सकते हैं, छोटा मोटा गिफ्ट लेकर आ सकते हैं। उनकी चीज़ों का, उनकी बातों का ख्याल रखें, भावनाओं का ख्याल रखें, यही अपने आप में एक मजबूत देने वाला होता है। तो इस समय का लाभ उठाएं और पारिवारिक जीवन भी आपका अच्छा रहेगा पूरे सप्ताह भर में। विद्यार्थियों की बात करें तो शिक्षा के क्षेत्र में भी ये समय अच्छे परिणाम देने वाला है। विद्यार्थियों के लिए भी अपने मौज मस्ती के लिए भी समय निकालेंगे और अपनी पढ़ाई पर भी पूरा फोकस आप कर पाएंगे। उपाय की यदि बात की जाए इस पूरे सप्ताह में तो विष्णु सहस्त्रनाम का पाठ अगर आप पूरे सप्ताह कर लें तो बहुत हितकारी साबित होगा। साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करें, हमारी इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें। धन्यवाद।